हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। आज इस वीडियो लेक्चर में हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा दस English poem number third the perfect life by Ben Jonson. ये कक्षा दस की इंग्लिश की तीसरी पोएम है जिसका नाम है The Perfect Life और इसके कंपोजर हैं Ben Jonson. इसका कॉम्प्रिहेंशन पैसेज नंबर फर्स्ट आपके लिए लेकर आए हैं। इसके क्वेश्चन आंसर हम hindi अंग्रेजी में बारी बारी से आपको समझाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और लेते हैं पहला क्वेश्चन। आपको बता दें ये पहला पैराग्राफ है, it is not growing dot dot bald and sere. It is not growing dot dot bald and sere. तो इस पैराग्राफ से ये क्वेश्चन हम ले रहे हैं और इन, इनके आंसर देंगे आपको hindi में। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, write the name of the poem from which the above stanza has been taken. कहते हैं कि नेम ऑफ द पोएम, कविता का नाम लिखिए जिससे कि यह स्टेंजा लिया गया, ये पैराग्राफ लिया गया, ये पंक्तियाँ ली गई हैं। तो आंसर होगा पोएम नेम, कविता का नाम है The Perfect Life, आदर्श जीवन, पूर्ण जीवन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, how does the poet describe the oak tree. जो शाहबलूत का पेड़ है उसके बारे में लेखक कैसे विवरण देता है, कैसे वर्णन करता है उसका। तो <clears throat> आंसर होगा the poet describes about the oak tree that it is ugly, bald, useless thing. कवि कहता है, संक्षेप में बताता है कि ये जो ऑक ट्री, जो शाहबलूत का पेड़ है, लंबा ऊंचा पेड़, जो शाहबलूत का जो पेड़ है वह कैसा है, भद्दा है, देखने में बुरा है, बाल्ड, इसकी सर पर एक भी पत्ती नहीं, मतलब इसकी डालियों में एक भी पत्ती नहीं है, बाल्ड मान गंजा हो जाना, बिना पत्तियों का है, एंड यूजलेस थिंग, और व्यर्थ की चीज़ हो गया है। मतलब ये क्या है, <clears throat> यह किसी के काम का नहीं है, ना तो समाज के काम का है और ना ही मानव के काम का है, मानव जाति के काम का है। इसलिए जब कोई व्यक्ति किसी के काम नहीं आ सकता है तो उसको यूजलेस ही कहा जाता है, इसलिए कभी इसको ऐसा कहता है। लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन नंबर तीन है, what is it that does make man better. वह क्या है जिससे व्यक्ति अधिक अच्छा हो जाता है, जो व्यक्ति को श्रेष्ठ बनाती है, वो क्या चीज़ है। तो though having a lot of money to spend, none can be a real man better than cattle unless he is useful for mankind and society as well.
यद्यपि आदमी के पास में बहुत सारा धन होगा, चाहे जितना धन हो किसी भी व्यक्ति के पास, चाहे जितना धन हो <clears throat> खर्च करने के लिए, लेकिन कोई व्यक्ति तब तक एक अच्छा मानव नहीं बन सकता, अच्छा आदमी नहीं बन सकता है मवेशियों से ज़्यादा, जानवरों से ज़्यादा वह जानवरों से अधिक अच्छा तब तक नहीं बन सकता है जब तक कि वह मानव जाति के लिए और समाज के लिए उपयोगी ना हो। अगर व्यक्ति के पास धन बहुत ज़्यादा है और समाज के लिए, मानव जाति के लिए उपयोगी नहीं है वो व्यक्ति, तो वह वह व्यक्ति जानवरों से अधिक अच्छा नहीं हो सकता है। इसलिए व्यक्ति को चाहिए कि वह मानव के लिए, मानव समाज के लिए, दूसरों के लिए उपयोगी हो, दूसरों का भला करने वाला हो, तभी व्यक्ति अच्छा बन सकता है, तभी व्यक्ति का जीवन बेटर हो सकता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, which words in the stanza rhyme together. कहते कि इस स्टेंजा में जो स्टेंजा भी दिया गया है, इसके कौन कौन से शब्द ऐसे हैं जो आपस में रेम करते हैं, आपस में उनके स्वर मिलते हैं, उनके टोन मिलती हैं। तो आंसर होगा ट्री। इसमें ट्री वर्ड दिया है, tree rhymes bee, tree bee से रेम करता है, और year rhymes seer, year rhymes seer, year जो वर्ड है वो सीयर से रेम करता है। तो ये था class 10th english poem number third, जिसका नाम है The Perfect Life, compose by Ben Jonson का पहला पैराग्राफ। इसके क्वेश्चन आंसर आपको कैसे लगे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाले आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और प्लीज़ आपसे निवेदन है कि हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।